अत्तव मुत लगाना उसुम्हीं, खाली चूनन लगा के तो, एख बढ़ी यजासे। बाल अगर किसी को मजबूत करने हैं, तो चूना कहो। आंखें ठीक रखनी हैं, तो चूना खो। शरीप ठीक रखना हैं, तो चूना कहो। चूना resistance बढ़ता है, हड़ियों को मुझभीत करता है, चूना खून बढ़ता है, किसी को खून कम बनता है, चूना के लादो, खून बहुत अच्छे से बने हैं। एनी मिया के पेशेक को मैं जो है ना, अनार के रस में चूना बिलाता हूं। बहुत तोजी से खून बढ़ता है। बहुत अच्छी चीज है। ये सब घर घर में है, बस आप उस पे ध्यान नहीं देते। मेरी तो ये ही कहने की बात है, कि आप घर की दवाओं पे ध्यान दो, ये बजार के चक्कर में क्यों फच गया। भगवान ने इतनी चीज़ें हमको दे रखी हैं। इनका उप्योकर। और सौ बातों की एक बात, आपको इतने मैंने नुस्खे बताएं। कई बार लोग कहते हैं जी बूल जाते हैं, याद नहीं रहता हैं। या कनफ्यूजन हो जाता हैं। तो मेरे सौन नुस्खों का एक याद रखना आप हैं। गाय का मूत्र और चूना बस। इसी में जिन्दिगी कट जाए गया। कुछ बीमारी हो गई तो गो मूत्र पी लो। थोड़ा सा चूना खा लो। सब बीमारी ठीक। आप की बीमारी है तो गो मूत्र आखों में डाल लो। एक एक बूंद आखे ठीक होती है। कान में तकलीफ है कान में गो मूत्र डाल लो। कान ठीक होता है। शरीर में तुचा का रोग है गो मूत्र लगा के मालिश कर लो। तुचा ठीक होती है। आणि प्रशाद में गोमूत्र गाइ wrath प्रशाद बनाता है। क्या तकलीफ हो पीओ अच्छा मैं दो कई बार ऐसे वू लगा के पीता हूँ गाय मूत्र देती है ऐसे पी लेता हूँ कोई तकलीफ ही पिर कई लोगों को ये लगता है कि इसको छानना चाहिए नहीं छानना चाहिए अरे गाय के शरीर से ही छानकर आता है दो फिल्टर उसके शरीर में लगे खिड़नी उसके भी वो छानकर देती तो दरूहत उसमें बस इतना ध्यान दखना कि गूमूत्र जब लेना किसी गाय का तो गाय देशी होनी चाहिए एक बात और वो गर्भावस्था में ना हो तो ऐसी गाय का मूत्र पी होगे तब ही लाव है विलाइती ग गाय का मत पी लेना नहीं तो उल्टा हो जाएगा और बीमारी बढ़ जाएगा वो भी मैने पीजे देखा विलाइती गाय का बहुत तकलीफ करता है देशी गाय का पीना और देशी गाय का ही दूद पियो देशी गाय का घीखाओ देशी गाय का मूत्र पियो सब बीमारी ठ गाओं गाओं में तो हर बीमारी का इलाज गाई के मूत्र से और चूने से चूना हर गाओं में मूत्र हर गाओं तो सब याद मैं रहे तो दो चीज़े याद रख लो बस ठीक है तो बीमारी भी मिटी आपकी स्वस्थ हो गए तंद्रुट